चलिए अब हम पढ़ने वाले हैं JavaScript के अंतर्गत फंक्शंस के बारे में। फंक्शंस होते क्या है, जैसे मान लीजिए आप किसी काम को बार-बार करते हो, यानी कि कोई काम करने के लिए आप बार-बार कोई भी जो इंस्ट्रक्शन है या कोई भी जो स्टेटमेंट है बार-बार लिखना चाहते हो, ठीक है। तो देखिए ऐसी जो स्थिति में अगर देखें तो हमको जब बार-बार कोई चीज़ें लिखना पड़ता है या बार-बार वही काम करना पड़ता है, तो ऐसे स्टेटमेंट के कलेक्शन को हम नाम दे देते हैं एक फंक्शन का, यानी कि उसको जो है फंक्शन बनाकर रख देते हैं। तो फिर क्या करना पड़ता है, बार-बार उसको लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, हम उसको सिर्फ कॉल करना पड़ता है। यानी कि जो फंक्शन का नाम है, जैसे मान लीजिए हमने सैंपल नाम से एक फंक्शन बनाया, उस फंक्शन को सिर्फ हम कॉल कर लेंगे उस नाम से। तो क्या होगा, उसके अंदर लिखी गई जितनी भी स्टेटमेंट है या जो भी हमने इंस्ट्रक्शंस लिखे वो एक बार कॉल करने पर यहाँ पर इनहेरिट हो जाएगी या कॉल हो जाएगी या एग्जीक्यूट हो जाएगी। तो ऐसे ही ऐसी स्थिति में क्या होता है, हमारे समय का जो यानी कि समय खूब काफ़ी बच, बचत हो जाती है और बार-बार हमको ये सारी चीज़ें लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, यानी कि हमारे जो काम है काफ़ी आसानी से हो जाता है। तो चलिए इसी के बारे में हम देखने वाले हैं, कुछ फंक्शंस देखते हैं, यानी फंक्शन में काम करने देखते हैं। अच्छा, फंक्शन दो प्रकार के होते हैं, एक तो लाइब्रेरी फंक्शन होते हैं और एक होते हैं user defined function. Library function वो होते हैं जो कि कोई भी लैंग्वेज या किसी भी जो प्रोग्रामिंग भाषा है उसके साथ में इनबिल्ट होते हैं, यानी कि बेसिक काम करने के लिए। अब यूज़र चाहता है कि उसके अलावा भी कुछ फंक्शन जो है उसकी ज़रूरत, मतलब उसकी ज़रूरत इतने में पूरी नहीं हो रही, तो वो ज़रूरत के हिसाब से अपनी इच्छा अनुसार कुछ अप, अपने मैनुअली यानी कुछ कस्टम्स वर्क करने के लिए यहाँ पे फंक्शंस को डिफाइन कर लेता है, तो उन्हें बोलते हैं यूज़र डिफाइंड फंक्शन। चलिए हम यहाँ देखते हैं JavaScript के अंतर्गत फंक्शंस होते क्या है। तो देखिए यहाँ देखिए फंक्शंस, ये जो स्टेटमेंट है एक समूह होता है, स्टेटमेंट का एक समूह होता है, यानी कि बहुत सारी स्टेटमेंट का एक जो ग्रुप है उसको हम फंक्शंस बोलते हैं यहाँ पे। और फंक्शंस की ज़रूरत कहाँ पे होती है, जहाँ हम फंक्शन डिफाइन करते हैं उसके बाद उसको कॉल किया जाता है। यानी फंक्शन कब ज़रूरत पड़ती है फंक्शन की, फंक्शन की ज़रूरत तब पड़ती है जब हमको कोई काम बार-बार रिपीटली करना पड़ता है, तो उसके लिए हम यहाँ पे फंक्शन को डिफाइन कर देते हैं। तो फ़ायदे क्या-क्या हो सकते हैं, फंक्शन में लिखा गया जो कोड है बार-बार लिखना नहीं पड़ता, ठीक है। फंक्शन प्रोग्रामर के समय स्क्रिप्ट की जो स्पेस है, यानी कि बार-बार जो बहुत सारा जो स्पेस हो जाता है वेब पेज में, उससे बचत कराता है, यानी कि सिर्फ हम फंक्शन को एक कॉल कर लेते हैं तो इतनी सारी स्टेटमेंट हमारी एक बार में यहाँ पर एग्जीक्यूट हो जाती है। बड़े स्क्रिप्ट को छोटे-छोटे फंक्शन में विभाजित किया जा सकता है। अगर स्क्रिप्ट में एरर आ जाए तो उसे आसानी से निकाला जा सकता है, क्योंकि जब कोड कम रहेंगे तो एरर ढूंढना भी काफ़ी आसान होगा। जहाँ पर ज़रूरत हो वहाँ एक फंक्शन, एक ही फंक्शन को बार-बार यूज़ किया जा सकता है, यानी कि फंक्शन डिफाइन करने के बाद हम बार-बार कहीं भी उसको आसानी से यूज़ कर सकते हैं। ये चीज़ हमको देखने को मिलती है फंक्शन के अंतर्गत। इसके बाद हम अगर बात करें तो देखिए फंक्शन कैसा होता है।
तो फंक्शन की अगर बात करें तो देखिए हम यहाँ पे अगर बात करें तो फंक्शन लिखते हैं, फंक्शन का नेम लिखते हैं, जैसे हमने लिखे सैंपल और ब्रैकेट स्टार्ट करे, ठीक है, और उसके बाद करली ब्रैकेट इस प्रकार से लिखी हमने और बीच में स्टेटमेंट लिखी जाती है, ठीक है। तो फंक्शन एक विशिष्ट नाम होता है, ठीक है। फंक्शन की शुरुआत जो होती है उसके नाम और बाद में पैरेंथेसिस, मतलब इस प्रकार से ब्रैकेट लगते ही वाले, ठीक है। उसके बाद बाद में करली ब्रैकेट लगते हैं और करली ब्रैकेट के अंदर जो होता है स्टेटमेंट को लिखा जाता है। तो उसी के बारे में हम यहाँ पर देखने वाले हैं। जैसे अगर बात करें डेफिनेशन की, तो डेफिनेशन होती क्या है? डेफिनेशन की अगर बात करें तो फंक्शन को इस्तेमाल करने से पहले हम जो है उसकी डेफिनेशन लिखते हैं, ठीक है। और JavaScript में अगर फंक्शन को क्रिएट करना हो तो फंक्शन कीवर्ड का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे आप बात करें यहाँ पे फंक्शन डिफाइन करने की बात करें तो ये जो है सिंटैक्स है। सिंटैक्स का मतलब होता है एक प्रारूप। प्रारूप मतलब रूपरेखा हम बोल सकते हैं, जिसके आधार पर एग्जाम्पल को एग्जीक्यूट किया जाता है। तो फंक्शन पहली बात तो होती फंक्शन कीवर्ड लगा, उसके बाद फंक्शन का नाम होता है, कुछ भी हो सकता है। फंक्शन का नाम हम ऐसा दे सकते हैं जो कि कीवर्ड ना हो, ठीक है, पहले से कीवर्ड ना हो, जैसे कि हम एफ यू एन सी दे सकते हैं या फिर सैंपल दे सकते हैं या फिर एडिशन दे सकते हैं, मल्टीप्लिकेशन, ऐसे हम जो है अपनी इच्छा अनुसार यहाँ पे नाम दे सकते हैं। और यहाँ पे पैरामीटर्स होते हैं। पैरामीटर्स मतलब इसके अंदर कुछ वेरिएबल्स की संख्या डिफाइन की जाती है, वो एग्जीक्यूट मतलब हमारी जो रिक्वायरमेंट के अनुसार यहाँ पर डिफाइन की जाती है। हम चाहें तो इसको ब्लैंक रख सकते हैं या फिर हम वहाँ पे पैरामीटर भी रख सकते हैं, ठीक है। और अंदर उसकी स्टेटमेंट्स होती है। स्टेटमेंट बहुत सारी हो सकती है जो कि हमको बार बार एग्जीक्यूट करना, तो उसको हम यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए हमने जो चीज़ यहाँ पे लिखे हैं उसके बारे में कुछ डिफाइन किया गया है। तीन चीज़ें हमको महत्वपूर्ण देखने को मिलती है। एक तो फंक्शन का नाम, ठीक है। फंक्शन का नाम क्या होता है? फंक्शन को क्रिएट करने के लिए फंक्शन कीवर्ड का इस्तेमाल किया जाता है और फंक्शन का नाम कोई JavaScript का कीवर्ड नहीं हो सकता। फंक्शन का नाम जो होता है स्टेटमेंट से संबंधित हो तो अच्छा होता है, ठीक है। जैसे कि हम अगर बात करें तो ऐड करना है तो फंक्शन ऐड बना दिए, मल्टीप्लिकेशन करना तो मल्टी बना दिए, डिवाइड करना है तो सब बन मतलब सबट्रैक्शन करना सब बना दिए और डिवाइड करना तो डिव बना दिए। तो हम बात यहाँ पर कर रहे हैं जो फंक्शन का नाम है मीनिंगफुल होना चाहिए, ज़्यादा अच्छा यही होता है, पर यदि हम चाहें तो कुछ भी रख सकते हैं। इसके अलावा पैरामीटर्स की लिस्ट होती है, तो फंक्शन विदाउट पैरामीटर के भी हो सकते हैं, पैरामीटर के भी हो सकते हैं, ठीक है। तो दोनों चीज़ें होती है। और पैरेंथेसिस के अंदर यानी कि जो ब्रैकेट लगते हैं डबल, इसके अंदर ही हम पैरामीटर यानी कि वेरिएबल को लिख सकते हैं, ठीक है। स्टेटमेंट की अगर बात करें तो स्टेटमेंट बार बार इस्तेमाल होने वाले हैं, जो स्टेटमेंट यहाँ पे लिखे जाते हैं, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। तो एग्जाम्पल हम पहले हल कर लेते हैं। जैसे कि हम लेते हैं, देखिए हम यहाँ पे एक एग्जाम्पल हल करते हैं। हम यूज़ करते हैं सबलाइम टेक्स्ट, और सबलाइम टेक्स्ट में हम यहाँ पे जो स्क्रिप्ट वाला कोड है इसमें देखते हैं जाकर। चलिए डिफाइन करने के लिए यहाँ पे लेते हैं हम फंक्शन, फंक्शन और नेम क्या ले लेते हैं, जैसे हमको लेना है सैंपल, सैंपल, और हमने ब्रैकेट स्टार्ट करे, करली ब्रैकेट यहाँ पे स्टार्ट करके एंड कर दिए।
एंटर करें, ठीक है। और डॉक्यूमेंट डॉट राइट करके हमने लिए और यहाँ पे हमने ले लिए क्या, आ, एक प्रकार से हेलो करके, हेलो फंक्शन करके हमने ऐसा प्रिंट करा दिए। चलिए इसको रन करते हैं। तो अब यहाँ पे हम जैसे रन करते हैं, यहाँ पे डेस्कटॉप पे हमारा फोल्डर है H T M L, JavaScript और यहाँ पर प्रैक्टिस के नाम से। तो आप देखिए कुछ रन नहीं हुआ है, मतलब यहाँ पे कुछ आया है क्या? बिल्कुल नहीं आया। क्यों नहीं आया? तो इसके लिए यहाँ पे ध्यान देने की ज़रूरत है, जब हम फंक्शन बनाते हैं तो सिर्फ डिफाइन हुआ है, कॉल किया गया है क्या? आपको पता है जब हम फंक्शन बनाते हैं तो फंक्शन यहाँ डिफाइन होता है और उसके बाद इस नाम से इसको कॉल किया जाता है, यानी कि बार बार जहाँ भी ज़रूरत पड़े तो हम इसको यहाँ पे कॉल कर सकते हैं। तो नीचे आपको देखना पड़ेगा यहाँ पे सैम्पल, और ये हमने इस प्रकार से लिखे और यहाँ पे हाँ, सेव कर दिए और रिफ्रेश कर दिए, तो हेलो फंक्शन आ गया। मतलब ध्यान देने की बात है कि सिर्फ डिफाइन करने से ही कुछ नहीं होता, उसको कॉल भी करना पड़ता है, ठीक है। तो वही बात यहाँ पे देखने को मिली। हमने देखिए आ, कोई भी नाम से ले सकते हैं, सैंपल नाम से ले सकते हैं, एफ यू एन उसके नाम से ले सकते हैं, और कोई भी पैरामीटर पास नहीं किया गया है इसमें। हमने जो देखें कर्ली ब्रैकेट के अंदर हमने स्टेटमेंट दिए हेलो करके, ठीक है। अब देखिए जब तक उसे कॉल नहीं किया जाता, मतलब जब तक कि हम फंक्शन को कॉल नहीं करेंगे तब तक वो इन्वोक यानी कि एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो जैसे हमने इस प्रकार से डिफाइन कर दिए, ये डिफाइन है सिर्फ, है ना, नहीं डेफिनेशन है। अगर हम कॉल नहीं करेंगे तो ये काम नहीं करेगा। जैसे हमने यहाँ पे देखिए फंक्शन कॉलिंग के नाम से एक चीज़ ली है, स्क्रिप्ट में देखिए फंक्शन को कॉल किया जाता है, मतलब कहाँ कॉल किया जाता है वो हमारी इच्छा अनुसार हम डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो स्क्रिप्ट, ये स्क्रिप्ट हमने ली, उसके अंदर फंक्शन हमने लिए एफ ई एन सी, फंक्शन की डेफिनेशन ये कमेंट है, डबल स्लैश यानी कि सिंगल लाइन कमेंट है। उसके बाद डॉक्यूमेंट डॉट राइट में हेलो कर दिए। अब ये फंक्शन की डेफिनेशन इतनी हो गई कंप्लीट, पर अगर इतने से काम चलेगा तो हाँ ठीक है, पर नहीं चलता, ठीक है। तो हमने यहाँ देखिए फंक्शन को कॉल करें तो ये फंक्शन कॉलिंग है, कमेंट बॉक्स में हमने मतलब यहाँ पे ये कमेंट में दे दिए हैं। तो ये देखिए फंक्शन जो है यहाँ पर कॉल किया गया है, यानी कि आएगा क्या आंसर में, हेलो आएगा, ठीक है। अब बात करें कॉलिंग फंक्शन विथ इवेंट, तो हम एक बटन लेते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, हेलो फंक्शन, हेलो फंक्शन को हम जो है कहाँ पे लेते हैं, स्क्रिप्ट के बाहर चले जाते हैं और एक बटन लेते हैं। जैसे कि हमने फॉर्म पढ़े है एच टी एम एल के अंतर्गत, तो इनपुट टाइप बटन लिए थे हमने, इनपुट टाइप करके हमने बटन लिए थे, ठीक है। और यहाँ पे हमने वैल्यू दे दिए, वैल्यू मतलब जो होता है दिखेगा क्या, मतलब बटन जब शो होगी तो उसमें दिखेगा क्या, तो क्लिक मी करके हमने एक बटन ले लिए। और एक होता है ऑन क्लिक, एक इवेंट होता है। इवेंट का मतलब होता है कोई घटित, कोई चीज़ जब घटना घटित होती है, अब वो किस चीज़ से घटित हो रही है, या तो कीबोर्ड से की दबाएंगे तो घटित होगी, या फिर माउस से हम कोई क्लिक करेंगे तो घटित होगी। तो ऑन क्लिक यानी कि क्लिक करने पे क्या होना चाहिए, बटन को हम जब क्लिक करेंगे तो इवेंट एग्जीक्यूट होना चाहिए। तो ऑन क्लिक यहाँ पे हम देंगे क्या, आ, जो हमारे फंक्शन का नाम है। देखिए फंक्शन, फंक्शन का नाम क्या है, सैंपल, और ब्रैकेट लगा है तो हम दे देते हैं सैंपल और ब्रैकेट लगा है, यानी कि हमको ब्रैकेट लगा के ऐसा देना पड़ेगा, मतलब जो सेमी कॉलन है वो देना पड़ता है, ठीक है। और उसके बाद हम इस प्रकार से बंद कर देंगे, ठीक। अब हम जब रन करेंगे यहाँ पे ब्राउज़र में तो हमको एक बटन दिखेगी और बटन पे क्लिक करें तो हेलो फंक्शन आएगा। मतलब क्या है, मतलब है कि जो इवेंट है, यानी कि जो बटन है, बटन का एक इवेंट है, बटन में लिखे क्या है क्लिक मी तो शो हो गया। बटन का एक इवेंट है जो कि सैंपल, मतलब बटन का क्लिक इवेंट है, लेफ्ट बटन से क्लिक करेंगे और सैंपल जो फंक्शन है उसमें जब कॉल करते हैं तो सेमी कॉलन लगाना ज़रूरी होता है, पर डेफिनेशन के समय सेमी कॉलन ज़रूरी नहीं है, वहाँ पर लगाने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो ये यहाँ पे बटन के माध्यम से हमने एग्जीक्यूट कर लिए। तो वही चीज़ यहाँ पे बोली जा रही कि जब JavaScript में इवेंट में फंक्शन को कॉल किया जाता है तो यहाँ देखिए हमने स्क्रिप्ट में फंक्शन को डिफाइन कर लिए, ठीक है। ये वाला कंप्लीट स्क्रिप्ट एंड हो गई। अब बॉडी के अंदर देखें तो ये देखिए ये जो फंक्शन है आपका हेड सेक्शन में डिफाइन किया गया है, तो हम बॉडी में भी डिफाइन कर सकते हैं और हेड में भी, दोनों जगह आप जैसे मान लीजिए अगर मैं यहाँ से उठाकर फंक्शन को कहाँ रख देता हूँ, जैसे ये पूरा कंप्लीट स्क्रिप्ट उठाकर मैं रख देता हूँ हेड सेक्शन में, जैसे यहाँ आप गए और यहाँ हेड सेक्शन में रखे तो भी तो यहाँ पे काम करेगा ना। देखिए रिफ्रेश कर रहा है तो देखिए ये काम कर रहा है, तो दोनों जगह यहाँ काम करेगा, यानी कि आप हेड सेक्शन में रखो या फिर बॉडी सेक्शन में रखो, दोनों जगह हम जो स्क्रिप्ट है वो उसको रख सकते हैं। वो चीज़ मैं पहले बता चुका हूँ, ठीक है। बॉडी में हमने एक इनपुट टाइप बटन लिए, उसकी वैल्यू हमने ले ली, क्लिक मी आगे पीछे हो सकता है सफल ही है, और ऑन क्लिक हमने फंक्शन ले लिए और यहाँ पे क्लिक मी करेंगे तो यहाँ पे ये आ जाएगा, ठीक है। जो भी हमने लिखे हैं, जैसे हमने यहाँ लिखे हेलो तो यहाँ पे हेलो आ जाएगा, हमने एग्जाम्पल में लिखे थे हेलो फंक्शन तो हेलो फंक्शन आया था, ठीक है। अब बात करते हैं फंक्शन के पैरामीटर्स की। तो फंक्शन में एक या एक से ज़्यादा, यानी कि एक से ज़्यादा यानी कि दो तीन ऐसे हम पैरामीटर्स यहाँ ले सकते हैं। सिंटैक्स की अगर बात करें तो फंक्शन कीवर्ड हो गया, फिर फंक्शन नेम हो गया और पैरामीटर की लिस्ट यहाँ पे हो गई, जो भी हम लेना, जैसे ए ले लिए, बी ले लिए, जो भी हमको लेना। फंक्शन की बॉडी में हमने स्टेटमेंट लिख दिए, ठीक है। देखिए स्क्रिप्ट पर दो पैरामीटर को पास किया गया, जैसे हम अभी देखने वाले हैं, और फंक्शन को दो बार कॉल किया गया, दो बार कॉल किया गया। पहले कॉल में एक Argument दिया गया, जो कि Argument दिया नहीं जाता वो अनडिफाइंड हो जाता, और दूसरे कॉल में दो Argument दिए जाते। तो देखिए हम यहाँ पे एग्जाम्पल में समझते हैं। तो फंक्शन एफ यू एन सी नाम दिया गया, एक्स और वाई उसके क्या है पैरामीटर्स है, और अंदर डॉक्यूमेंट डॉट राइट में हमने क्या करे हैं एक्स को प्रिंट कर दिए, ठीक है। और दूसरे डॉक्यूमेंट डॉट राइट में हमने जो है वाई को प्रिंट कर दिए। तो जब यहाँ फंक्शन को कॉल किया जाएगा तो एक पैरामीटर दिया गया, मतलब एक Argument दिया गया। देखिए दो चीज़ समझिए आप, यहाँ एक्स और वाई को पैरामीटर बोला जाता है और जब हम कॉल करते समय एक वैल्यू देते हैं तो इसको Argument बोला जाता है। क्या बोला जाता है, Argument. तो यहाँ एक Argument दिया यानी कि पहले को रिसीव हो जाएगी एक्स को और प्रिंट हो जाएगा एक्स, यानी कि एट वैल्यू आएगी। और जब वाई प्रिंट किया गया तो वाई को क्या आएगी, वाई को आएगी अनडिफाइंड, ठीक है। उसके अलावा जब दूसरी बार फंक्शन को कॉल किया गया है तो कॉलिंग टू में हम देखते हैं टेन और ट्वेल्व हमने दे दी हैं, तो टेन कहाँ चली जाएगी, एक्स में, और ट्वेल्व चली जाएगी वाई में। तो दूसरी बार में आप देखिए टेन और ट्वेल्व यहाँ पे आ गया है आंसर। तो चलिए हम जो है एक काम करके देखते हैं यहाँ पे फंक्शन में, हम्म, ये हटा देता हूँ मैं जो इवेंट है, और यहाँ पे हम इसको हटा देते हैं। चलिए इसको हटा देते हैं और हटाने के बाद हम यहाँ पे क्या करते हैं, एक फंक्शन लेते हैं, ठीक है। फंक्शन लिए, फंक्शन लिए हमने ऐड वाला, ठीक है, और ऐड, ऐड फंक्शन लिए हमने, और यहाँ पे जो डेटा मतलब हमने पैरामीटर्स लिए दो, दो पैरामीटर्स लिए, और फिर वी ए आर करके हमने लिए एक्स, और एक्स को दे दिए ए की वैल्यू, ठीक है, और एक वी ए आर करके बाय लिए और बाय को दे दिए बी की वैल्यू, ठीक है, और यहाँ वी ए आर करके हमने ले लिए क्या, जेड, और जेड इक्वल करा दिए हमने क्या, एक्स प्लस वाई, ठीक। अब डॉक्यूमेंट डॉट राइट, हम दूसरा एग्जांपल कर रहे हैं पैरामीटर वाला, तो डॉक्यूमेंट डॉट राइट में हमने जेड को प्रिंट करा है, मतलब हम डबल कोट में लिख देते हैं टोटल इज, और टोटल इज में हमने सेमी कॉलन मतलब कॉलन लगाया, डैश लगा, स्पेस दिए और प्लस का साइन लगा के जेड को प्रिंट कर दिया, ठीक है। इसके अलावा हम यहाँ पे जैसे लिखें हमने, चलिए यहाँ पे हमने फंक्शन को ये सेमी कॉलन नहीं लगाना है, करली ब्रैकेट, और करली ब्रैकेट को यहाँ पे आपको पता है करली ब्रैकेट से एंड हो स्टार्ट होता है और करली ब्रैकेट से एंड होता है। देखिए फंक्शन, फंक्शन का नाम, पैरामीटर की लिस्ट लिए हम सेमी कॉलन नहीं लगाना है, करली ब्रैकेट स्टार्ट हुआ, करली ब्रैकेट क्लोज हुआ, वेरिएबल जो एक्स है इसके अंदर लिए उसमें किसकी वैल्यू आएगी, ए की, और वेरिएबल जो बी वाई है उसमें बी की वैल्यू आएगी, और जेड में जो होगा जेड में एक्स प्लस वाई होगा, और प्लस होकर कहाँ चला गया जेड में, और जेड को प्रिंट कर दिए। अब प्रिंट कब होगा, जब हम ऐड को कॉल करेंगे। तो ऐड को कॉल सिंपल नहीं करेंगे, हम ऐड को कॉल ए और बी यानी कि दो पैरामीटर के लिए दो वैल्यू यहाँ पे लेना पड़ेगा। तो हम ऐड अगर कॉल करते हैं, ठीक है, ऐड अगर यहाँ पे हम कॉल करते हैं तो हमको यहाँ पे टेन और कॉमा लगा के यहाँ पे कोई दूसरी वैल्यू ट्वेंटी इस प्रकार लेना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि टेन जाएगी ए में और ट्वेंटी जाएगी बी में, तो यहाँ एक्स में चली जाएगी टेन और जो बी की है वो वाई में चली जाएगी ट्वेंटी, दोनों को जोड़कर कहाँ चले जाएगी जेड में, यानी कि आंसर आएगा थर्टी। तो चलिए देख लेते हैं आंसर थर्टी आता है या नहीं। तो देखिए टोटल इज थर्टी आया। कैसे आया, देखिए पैरामीटर और आर्गूमेंट, मतलब पैरामीटर लिए हमने ए और बी, दो आर्गूमेंट दिए टेन और ट्वेंटी, दोनों चले गए यहाँ पे, यहाँ अंदर कैलकुलेशन हुआ और जो जेड है वो वापस आकर ऐड के द्वारा वो यहाँ पे दिख गया है। तो हम ये इवेंट के माध्यम से भी लिख सकते हैं, तो आप ये एग्जाम्पल भी कर सकते हैं, जो एग्जाम्पल मैंने बताया वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। चलिए what is function, function parameter और आर्गूमेंट, मतलब एक तो पैरामीटर होते हैं और एक आर्गूमेंट होते हैं, दोनों होते क्या हैं। तो जब हम इसको क्या करते हैं, डिफाइन करते हैं एक्स और वाई, तो उसको बोलते हैं पैरामीटर, ठीक है। और जब हम वैल्यू पास करते हैं तो वैल्यू पास करते समय जो टू और थ्री पास करें हैं वो होती है आर्गूमेंट, ठीक है। जो चीज़ हमने अभी देखे हैं वो यहाँ पे आप देख सकते हैं।
फंक्शन रिटर्न स्टेटमेंट, तो रिटर्न कीवर्ड यहाँ पे लगाया जाता है, तो रिटर्न स्टेटमेंट फंक्शन के लिए ऑप्शनल होता है। रिटर्न स्टेटमेंट फंक्शन के आखिरी में होता है और रिटर्न स्टेटमेंट को रिटर्न कीवर्ड के साथ लिखा जाता है। ये चीज़ हम अभी हम देखने वाले हैं। रिटर्न कीवर्ड के साथ कोई स्टेटमेंट नहीं दिया जाता है, जैसे नहीं जी नहीं है, अगर नहीं दिया जाता है तो क्या होगा, अनडिफाइंड रिटर्न माना जाएगा। तो रिटर्न स्टेटमेंट इस प्रकार से लिख देते हैं, हम यहाँ पे देते हैं। तो देखिए हम यहाँ तक तो वो करेंगे जो हमने अभी करे हैं, जैसे फंक्शन हमने डिफाइन करे एक्स और वाई और जेड बराबर एक्स और वाई को प्लस करके रिटर्न जेड को कर दिए। तो चलिए उसी में हम मॉडिफाई करते हैं। जैसे देखिए हम अगर यहाँ पे इतना लिखते हैं, चलिए ये हमने लिखे कितना, ये लिखे, तो यहाँ पे हम सिर्फ क्या लिख देंगे, रिटर्न, क्या लिख देंगे, रिटर्न जेड। ये रिटर्न जेड लिखे तो जहाँ भी ऐड फंक्शन को ड्राइव क्या किया जाएगा, कॉल किया जाएगा, तो जेड जो है वहाँ प्रिंट हो जाएगा। तो हमको ऐसा नहीं लिखना पड़ेगा। अब यहाँ लिखना क्या पड़ेगा, डॉक्यूमेंट डॉट राइट, ठीक है, डॉक्यूमेंट डॉट राइट आप सीधे लिख सकते हो, या फिर मैं दूसरी मेथड से बताता हूँ आपको। जैसे वी ए आर करके हमने सी लिए और सी बराबर हमने लिख दिए क्या, ऐड, और ऐड में हमने दे दिए क्या, टेन, मतलब ट्वेंटी दे देते हैं और कॉमा लगा के हम फोर्टी दे देते हैं, ठीक है। अब एक बात देखिए, ऐड के अंदर ट्वेंटी और फोर्टी ली हैं तो वो ऐड का निकल कर कहाँ चला गया, सी में, ठीक है। मतलब यहाँ ट्वेंटी कहाँ चले जाएगी, ए में, और फोर्टी कहाँ चले जाएगी, बी में। दोनों आए यहाँ पे और प्लस हुए, प्लस होकर सिक्सटी हो गए जेड में, और जेड रिटर्न होकर कहाँ गए यहाँ में, और अब सी में कितनी वैल्यू है, सिक्सटी। तो जब हम डॉक्यूमेंट डॉट राइट करते हैं, डॉक्यूमेंट डॉट राइट करते हैं और यहाँ टोटल इज़ कराते हैं, टोटल इज़, और यहाँ पे हमने कराए और स्पेस देकर प्लस करा के हमने सी ले लिए। तो आप बताइए यहाँ पे आंसर कितना आएगा, यहाँ पे आएगा सिक्सटी। क्यों? क्योंकि जो रिटर्न कराए जेड को, जेड आ गया सी में और यहाँ पे हमने प्रिंट करा लिए। चलिए रन करके देखते हैं आंसर आता है कि नहीं। सिक्सटी आंसर आया, बिल्कुल सही है हमारा जो काम हम करें हमने वो सिक्सटी आ गया है, ठीक है। तो हमने यहाँ डॉक्यूमेंट डॉट राइट ना करा के क्या लिखे, रिटर्न, और डॉक्यूमेंट डॉट राइट हमने बाहर आकर करे हैं स्क्रिप्ट के मतलब फंक्शन के बाहर, तो यहाँ पे रन हो गया, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे हमने जो है डॉक्यूमेंट डॉट राइट और जो फंक्शन की वैल्यू ऐसे डायरेक्ट आप यहाँ कर सकते हैं या फिर एक वेरिएबल लेकर उसमें ऐड कर सकते हैं, तो आपका आंसर यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा फंक्शन हो गया, रिटर्न के साथ भी फंक्शन हो गया। फंक्शन जो है यहाँ पे पैरामीटर और आर्गूमेंट होते क्या है वो भी हमने देख लिए। इसके अलावा हमने एग्जांपल फॉर फंक्शन पैरामीटर भी देख लिए, फंक्शन पैरामीटर है ना, ये कॉलिंग इवेंट के साथ में देख लिए, फंक्शन की कॉलिंग होती क्या है, डेफिनेशन क्या होती है। इसके अलावा हमने बेसिक जो डेफिनेशन वो भी देख लिए। ये सारी चीज़ फंक्शन के अंतर्गत हमने देख लिए।